आजसी साहित। दे .. परियोजन बारेगल करेंगे। जदों सी कोई भी किर्थ पढड़ देहां कोई भी लिखत पढड़ देहां कहाञ्टी नावल नाटक जहां किसे भी विदा बारेगल कर देहां। तस अड़े मंदे विच अंदै कि ए की हैंd ता उसनों सी साहित केने हैं, साहित दी कोई विदा गेने हैं, साहित की हुंदा है, और साहित दियां विदामा की ने, साहित दा प्रयोजन की है, इस दिबारे बेच चसी गाल करांगे, कि सब तो पहिला जदों असी बेख दे हां के साथ याले द्वाले कट नावा वापपरदिया ने स्थितिया ने, परस्थितिया ने वरतारे ने ता उन्ना वरतारे याँ दा जो लेखक हुंदा है उपुनर सिर्जन कर रहा हुंदा है ओदी कलात्म अभी वियक्ती कर रहा होँ, उसनों सी साहित कह दिलने है, साहित जो दो शब्दा दे समेल तो बना है, सा जमहित, सा जमहित दा मतलब, जो सार्यान दे हित विच होवे, जो कल्यानकारी होवे, जो साच दी गाल करे, अनान्द दी गाल करे, खेडे दी गाल करे, ते कलियान कार्ता दी गाल करे पाव साहत ओ है जो सत्यम, शिवम, ते सुन्दरम दी गाल करता है तो साहत नू जदो असी एक शब्दी अर्थ ते दुज्जा संकल्पिक अर्थ दे तौरते वेख दे हां ता साहत नू सब तो पहलना सानू ए वेखना पहेगा के साहत लिट्रेचर दा पंजाबी अनवाद है ते लिट्रेचर शब्द लेटर तो बनेया है लेटर दा पाव है अखर पाव अखर संसार अखरांदी दुनिया तो ओ अखरांदी दुनिया जिस दे वेच मनुखी सच सोहज कल्यान कारता शामिल होंदी है सो जदो असी साहत दी कल कर दे हां साहत दे वेच जिते साहत दे वक्रे वक्रे रूपने सब तो पहला मैं एदसना जावांगे के साहित दी एक वंड है साहित कारने जिडे साहित दे इतहास करने जिना ने वकरी वकरी डिवीजन कीती है साहित दी उस्ते वेच सब तो पहला ते असी वेख दे हां के तेन तराना लसी साहित नू वेख दे हां के आदकाल मदकाल ते पंजाभी वारतक तेमी मादकली कि बीर किस्सा साहित तो वारतक सहत हुआ है मादकली पंजाबी वारतक हुआ है बिच भी एकगो सदेकुल साखियाने, जनम साखियाने, गोष्ट आने, इस अन्वाद प्रमार्त है, जो ए सारा सदा मध काल दिया, विदावाने वखरिया, फिर दीसरे पाक देवेचे जदो जनने हा, ते ओ है सदा आधुनिक साहित, सब तो पिलां गलप गलप देवेच मधन काहाणी और प्र मिन्नी कहाणी इस नावलट वी शामल हो जान अन पुनिक पंजाबी वारतिक दिया है को साड़े कोलो वक्रे वक्रे रूपने, जिस देवेच साड़े कोलो सब तो पहला निबान्द होंदा है, फिर जीवनी है, फिर स्वै जीवनी है, रेखा चितर है, फिर यादा ने, फिर चिठिया ने, सो इस तरीक के देन आल ए साहित नू पेश करनवाले उ सारे रूपने जिना देवेच ए उ पेश हो रहा है, जो आखराअन स seventeen, जो शबदा कोलोसार, उ शबदी संसार, वाक-वाक रूपन दे वेच साड़े कोलों हो पहलेता, इक साड़े कोलो लोग साहित है, एक विशिष्ट साहित है जदो आसी इना दोना दी भी बंड कर दी है तब शिष्ट साहित ओ है जिस दी दा कोई खास सिर्जन हा रहा हूं दा मिसाल देत आउड़ते हैं कि चिटा लहू नावल दा सिर्जिक नानक सिंग है ओ किसे व्यक्ति निरचया शिष्ट साहित हो गया कि जिस्दा सिर्जन हारे नाम उस लिखते हैं दूसरे पासे साड़े को लोग साहित है जो पीडी दर पीडी मौखक रूप दे विच अग्ये चलदा है जिस्दा कोई विशेश सिर्जन हारा एक नहीं किसे नाम दे नहीं सबस्मुहिक चेतना और समुहिक लोकां द्वारा सिर कैप जो लोग साहित है जद्या कोई खास सिर्जन हारा नहीं जब शेश नाम दे रूप बेच नहीं सगों शमुहिक जड़ा अबचन होई जद्या जों पर वान दितरा हैं जो आम प्रवानगी जितलती होई है जद माकिक रूप देव के पीड़ी दरपीडारे अग्यं चलदा कलातमक अब विएक्ति कर रहा है साहित determ ho साहित बारे गल किती जन्दी है तो लोग वाक वाक तरीक्य देनाल साहित नू प्रिबाश्यत कर दे हैं जदो सी प्लैट्टो तो ही वेख दे हां ता उस समय तो ही साहित दे बारे वेच बहुत सारी चर्चा है वो हो रही है कि जदो प्लैट्टो साहित नू प्रिबाश्यत कर कि दिष्टमान संसार जड़ा है उससे होर नकल है अग्योजड़ी दिष्टमान वरतार्यान दी नकल है उकी है वा हुए साहिध है इसके जड़ों प्लाक्तो ना झाथ आप अफार्ण साहित देबारे विच गया है कि ऑफोटोजनिक साच है प्रंतु प्लाटो दा ही चेला जदो अरस्तु दी गलचल दी है ता अरस्तु पामे के अपने गुरू वांग नकल दी गलचा कर दा है प्रंतु ओ एक एर्या है कि जो साहित है ओ फोटो जाने की साच नहीं है सगो कि यह हो एक कलात्मक अभिवेक्ति जे में एक फोटो किची जान दिया हूब भू कि जे थार्त नू पेश बेशक नहीं कर रहे है वरतारया नू पेश नहीं कर रहे है प्रन्तु उदे वेचे कवी दा अपना सोहुज, अपनी ऐस्थेटिक्स, उदा अनभव, उदी कल्पना और उदे जड़े तजर्बेने, उसारे ज़े सारे शामल हो जानदेने के पामे के साहित वर्तारियां दी उपज भी है परन्तु एदे बावियों दोदे वेचिकलातमक अभिव्यक्ति ते अनभव जड़ाए वो शामिल हो जानता है इस तरीके देनाल साहित नू असी वेख दे हां कि कोज ते विचार आत्मक पदर थे जो विचार बने हुए ने साहित नू पर बाश्यत कारण दे लई ते कोज ए ने के जवे साहित नू बहुत सारे ग्रंथ लिखे के जिड़े खास्त और ते आपा होर डिसिप्लन वेख ल साहित बनजन्दियों साहित नहीं हुँदियों क्योंकि साहित दे विचेशतत जिड़े ने कारजशील हुदे ने जिनना करके साहित साहित रिंद हैं जिवे असी गल कर दे हां कि साहित विचारता रहुदी है साहित दे विच पाव हुदे ने कलपना हुदी है दृष्टी ह हुँ पुषिख नीजिसे प्रकाइट से सबस्क्राइब गड़ करें गोर्बानी ए गुर्बानी देविश गुरु नानिकिप जी अश्टाइब करें देवार है तो पहुत करें धिया था सब्सक्राइब गड़ करता अश्य दिवार देवार जित्टे ऑप संश्य को प्रवच्चन है उते नाल दी नाल जड़ा समाज के यथार्थ है उस वे लेदिया स्थितिया ने सामकाली इनवर तारे ने उना दा हूब हूच चितरन कर दी भी नजर हूं दी है ता बाबा फ्रीद जदो असी बाबे फ्रीद दे स्लोकां तेजे जाए ता बाबा फ्रीद द जित्थे मनुखी यथार्थ दीदास्तान पेश कर दा है कि जंदगी दे वेच्चे हर मनुख जड़ा है किसे ना किसे कारन करके दुखी है और एक विशेश वेक्ति जा एक आम वेक्ति दुखी नहीं है सगो सारे ही लोग एस दोखनों पोग दे हैं सो सानूं पता लगदा है कि एस दे वेच्चे जित्थे ओस समय दीस्थिती नों परगटाया गया है ओथे जीवन दा साच भी पेश होया है ऐसे तरीके नाल जे असी आदुनिक लिट्रेचर जड़ा है ओदे वी चो एक्जाम्पल लिने हां ता जे में पाई वीर सेंग समा कवता दीगाल कर देनी कि रही वास्ते कात्य समय ने एक नमननी मैं रही फड़ फड़ रही तरीक समय खिसकाई कननी मैं के में न सकी रोक अटक जो पाई पननी ए तिर्खे अपने वेग गया टप बनने बननी हो अजे संबाल एस समय नू ए ठैर न जाज नी जान दा लंग गया नी मुड किया मनु अधिकाल दी पोईटरी ते एक मौडरन पोईटरी ता ए दुनना दे वेच जीवन दा साच है कि समा मनुखी दंदगी दे वेच किना महातव राखता है और वो किसे एक व्यक्ति लई नहीं है एक उमर दे एक वर्ग दे व्यक्ति लई नहीं है सुगों हर किसे दे लई कि महातव है इसनों प्रगटाया गया है कि जो समेधी उच्छत ते सही संबाल नहीं करनेंगे और पिछे रह जानगे ते समा जड़ा है और गेवाद्दा जाएगा ते सही संबाल करने वाले वेक्ति ही दंदगी दे वेच कामयाब होएगा क्यान तो पाव मेरा एह है कि जदो असी साहित नू प्रभाशित कर दे हां ता सिकेने है कि सत्यम शिवम ते सुन्द्रम दी गाल करता है साच दी गाल करता है कि मनुखी जीवन दी सचाई की है जैमें बाबा फ्रीजी ने दोख दी गाल किती आगनिक पलोट बोटरी दे वे जदो असी पोईटरी नू पढ़ दे हां जदो इस पोईटरी दे बारे वेच आपा समझ दे हां ता एक अनांद ते खेडा दिन दियाने इह रचनामा फिर अगली कल्यान कारता देनाल के वें जुडिया हो याने कि जदो मनुख जड़ा है इनना दुना गल्ला बारे आपनी जन्दगी दे वक्रे वक्रे पडामा बारे सोचदा है ओ अपनी तरक्की बारे सोचदा है अगे वदन बारे सोचदा है ता समेदा वी मनुख जन्दगी दे वेच बहुत महत्तव है ते दोख सोख वी मनुखी स्रीर दे दो पहलू है जिन्नी छेती मनुख इनना गल कि जदो आपा सचाई दी कल्यान कारता दी अस्थेटिक्स दी गल कर दे हां ता आतिने ही पाकसन इन्ना विच्छों मिल जनते ने सो असली साहित दा प्रयोजन मानव तैशी होंदा है पामे के विचारत्रा इपदर दे वक्रे वक्रे जेवे मैं पहला गल किती के प्लैटो दी रस्तू दी के ओ साहित जदो प्रेबाशत कर देने ता साहित के वे जड़े बरतारयां दिन्दकल ते जड़े अनभव दी गल कर इसे तरीके देनाल जदो असी बाकी विचारत्रा इपरे पेख दे विच वेख दे हां जदो मनो विज्ञानी साहित नू एक्स्प्लेइन कर देने जड़े मनुख दे अंदर अत्रिप्त पामनमा रहे जंदियां ने कि ओ गल्ला बोल के किसे देनल नहीं कर सकदा ज़े जड़ा प्रगटावाए ओ साहित है एसे तरीके देनाल जड़े रोमांसवादी ने ओक इंदेने के प्यार विच मोई बंदियां दे शब्द जड़े ने ओ साहित है ज़े डू इसे अगहे चल देहां ने खासत और टे मास्वादी से दाउं प्रगती आदी से दान्तनूँ वेक देहां तो देवेच कियाँ गया है कि जढू प्रोलोतरी बुर्जवाजी है ते —प्रोलोतरी बुर्जवाजी दिगल्चरbon देने अ संहितना तो संहितना है वोकिया है। असरही के दिन आल वाखवाक समय है विचारत रामा पैदानदियाने ऊनधे…. ते साहत वाक वाक तरीक्यां दिनाल पेश कीता गया है, प्रंतु साहत असल दे वेच गटावा है, विचारां दा परगटावा है, मनुख अतैशी है, और जड़ा अंदर ला पाव है, अभिव्यक्ती है उदी, उदा परगटावा है कि उसने अपने अंदर जो दे अनबवने जो अपने समझ है अपनी जंदिगी प्रती समाज प्रती और ओस समझ विच्छों के इस तरह उसने मनोखनू सेथ देनी है क्योंकि जदों असी वाकवा क्लास की साहित दी गल कर दे हैं वाकवाक समे दौरान जडियां साधे कोलो महान किर्ता साधे कोलों उंदियां ने जे प्रतु एदे बावियूद जदो असी गुरुगरंद साहिब दी व्याख्या ते उदा विशलेशन कर दे हां जदों सी समझ दे हां गुरुगरंद साहिब दी टेक्स्ट नू बढ़ दे हां अध्यन कर दे हां तह जित्थे ओ एक तार्मिक प्रवचन है उत्थे नाल दी न समय वेच पैदा हुए महाओल पामेव राजनिती सी तरम सी समाज सी उस वक्त देडास मुच्चा ये थार्थ है उसनों भी पेश कीता गया है क्योंकि जदों सी गुरुगरंद साहिब दे वेच वाखवाख पाशामाने और वाखवाख जड़े इलाकियां दे लोग ने उन समाज प्रती उना दन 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 जरिया के हो जासी अनूं वाखवाख बार दी गल कर सकते हां कि और अवरत दे वार दी गल के में किती गई है के और तोस समय के वे आवरत नूं हाश्या गत्स सम्जाएं जैनों गुरुनानिक देव जी ने सब तो पहला आवाज उठाई सी सोक तरीके देनाल जदो तारमिक पाखंड बाद जड़ा वाय चेले नचन गोर दी जदो गल हुंदी है ता उस वकत यह जडियां स्थितियां सी गियां के रोटियां कारन पूरे ताल जड़ियां उके में हो रहे सी इस दी गल किती गही है जड़े उस वकत पाखंड प्रचलत अज भी किन्नी सार्थिकता प्रसंगिकता है अज दे समाज दे वेच भी के असल वेच जदो असी ए सारे टॉपिक नू कंक्ल्यूड कर दे हां समुचे तौरते असी यह वेख दे हां कि जिनियां साड़े को लो महात्तपूर्न रचनामा उंधियां ने साहित दियां किर्ता इस यह फिर्वेच अंटे ना सिर्फ मनोख्र जड़ा पाथिक है ओदे सोहजन ओधे अनंद दी त्रिप्ती कर दिया सगो ँस वकत दियां जुदियां जडियां इस वरतारे ने वकत दा जीधार्श जड़दे जड़ा मुल्म बदान है तौरे भी क्योश अशाः कि पावे के एसनों सी सीमत आयरे वेच नहीं राख सकते साहित दा प्रयोजन है बहुत वसी दायरे देवेच फैल ले होया है इसे करके समय समय ते स्थितियां दे अनुसार कोछ गलां बदलनी या रिंदियाने प्रंतु समुचे रूप जैसी जानना होवे जैसी समझना होवे त साहित दा प्रयोजन मानव हतैशी है मानवी मुल्ना दी गल कर दा है मनुख नू मनोक बनोंदा है मनोक दो अग्यवदन देली प्रेयरवत करता है और मनोक नू मनोक दे आपे दी पहचान करोंदा है बहुत-बहुत दानवार झाल झाल झाल